सबसे पहली बात आज के इस वीडियो में अपन जिस टेकनोलोजी की बात करेंगे वह कोई हवा हवाई बात नहीं है क्योंकि आपको ऐसा लग सकता है कि मैं लंबी लंबी फेंग रहा हूँ पर यह सब रियल है एक बेटरी जिसकी लाइफ 100 years है और इसका मतलब यह नहीं है कि यह 100 years तक खराब नहीं होगी इस 100 years का मतलब है एक बार चार्ज करने के बाद में यह बेटरी 100 years तक चलेगी और एक केलिफोर्निया बेस्ट कंपनी है जिसका नाम है NDB उसने ऐसी बेटरी बनाई है कि उसकी लाइफ 28,000 years तक है यानि इस बेटरी को पूरा डिस्चार्ज करने के लिए हमें इस अर्थ पर 400 बार जनम लेना होगा बताओ तो इस वीडियो में हम यही जनेंगे कि यह जो बेटरी है सबसे पहले तो यह अपने पास में कब तक पहुंच जाएगी और इसके साथ में क्या-क्या प्रोब्लम्स है और यह कैसे काम करती है और यार ऐसा पोसिबल कैसे है तो यह सब पूरा कवर करेंगे इस वीडियो में तो बस जान से यह जो बेटरी है इसका नाम है नुकलियर बेटरी सबसे पहले मैं आपके बेसिक फंडामेंटल कलियर कर देता हूँ यह जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं उन में होता ही है कि उनकी एनरजी तो निकल जाती है लेकिन उसके बाद में इनकी radio activity का effect कई हजार सालों तक हमारी अर्थ पर रहता है जैसे जापान में हिरोशिमा और नागा साकी पे जो nuclear bomb गिराए थे तो वहाँ पर आज भी radio activity का effect है तो यह जो radioactive rays है ना इसको हम एक energy मान के चलते हैं इस nuclear battery में तो इस battery में होता ही है कि हमें एक radioactive element चाहिए for example strontium 90 और इस radioactive element को इस battery में एक side में रखा जाता है और दूसरी side में रखा जाता है कोई भी semiconductor जैसे silicon हो गया जब इस radioactive element का decay होता है तो इससे beta rays निकलती है और इन beta rays के पास में electron होता है और यह beta rays इस semiconductor से टकराती है और यह semiconductor in radioactive rays को electricity में बदल देता है बस यही simple सी कहानी है इसकी और इसी कहानी को बोलते हैं beta voltage concept सेम उसी तरीके से जैसे हमारे sun से हमें जो rays मिलती है उनको solar panel electric energy में बदल देते हैं और यह electric panels कैसे solar energy को electric energy में बदलते हैं उसके लिए आप इस वाले वीडियो को देख सकते हो लेकिन अभी यह जो beta rays है यह हमारे लिए वैसे खतरनाक है क्योंकि यह हमारी body के contact में आ गई तो body के cells को भी damage कर सकती है इसलिए इस बेटरी के चारों तरफ aluminum की coating कर दी जाती है क्योंकि यह beta rays aluminum को cross नहीं कर सकती है तो ऐसा का जा सकता है कि यह बेटरी हमारे लिए safe है इसे हमें कोई भी नुकसान नहीं है अब हमें ऐसे radioactive elements यह जिनके पास में beta rays होती है क्योंकि beta rays में electrons होते हैं जो electricity में बदल जाते हैं जैसे nickel 63, strontium 90, plutonium 230 और इसके अलावा सबसे ज़्यादा radioactive element जो nuclear power plant है उसका जो waste है वह है तो यार यह कोई वैसे नई technology नहीं है पर इतने दिन हमारे पास में इस technology को develop करने का सई तरीका नहीं था जैसे पुराने टाइम में जो company pacemaker बनाती थी वह है इस nuclear battery को काम में लेती थी वैसे pacemaker होता है जब किसी person का heart कमजोर हो जाता है तो यह pacemaker उसको support करता है और जो heartbeat है उसको control करता है तो इस pacemaker को हमारी body में heart के पास में install किया जाता है अब हमको एक ऐसी बेटरी चाहिए थी जो इस pacemaker को long time के लिए power दे सके क्योंकि बेटरी down हो गई तो बार बार तो हम operation करवा कर बेटरी बदलवा नहीं सकते तो nuclear battery का use इस pacemaker में किया गया लेकिन इसकी बेटरी की life जादा होने की वज़े से जब उस person की death हो जाती थी जिसमें यह pacemaker लगा होता था तो death के बाद में जो बेटरी में बची हुई energy थी वह है एक बहुत ही बड़ी problem थी क्योंकि यह जो radioactive element है यह कई हजार सालों तक radio activity environment में फैलाता रहता है इसलिए pacemaker में आज के टाइम में लीथिम आइन बेटरी यूज में ली जाती है जैसे NASA ने अभी अपना rover Mars पर उता रहा था तो उसमें plutonium 238 को लेकर nuclear बेटरी बनाई थी जो 14 years तक उस rover को supply देगी तो कहने का मतलब इस बेटरी को हम उन जगे पर यूज में कर सकते हैं जहां पर हमें long बेटरी बेकप चाहिए होता है और जिसको हम बार बार बेटरी को बदल नहीं सकते अभी यहां पर जो radioactive element होता है उसकी अलग-अलग life होती है किसी की 100 year किसी की 50 year तो पूराने टाइम में nickel 63 को काम में लिया जाता था nuclear बेटरी में लेकिन आज के टाइम में इसको use में नहीं लिया जाता है तो यह जो technology है develop होती गई और अब जो हमारे पास में new technology है उसके हिसाब से उसकी life 28,000 years तक की है और यह भाई कोई मजाग नहीं है reality है और ऐसा experiment भी हो गया है और इस बेटरी का नाम है nano diamond बेटरी यानि NDB और जिस company ने इसको बनाया है उस company का नाम भी NDB ही है और interesting बात यह है कि इस बेटरी को waste material से यानि कचरे से बनाया गया है और यह waste material है nuclear power plant का nuclear power plant में एक nuclear reactor लगा रहता है और इस nuclear reactor के अंदर uranium को रखा जाता है और जब इस reactor में uranium की fusion की process सुरू होती है वैसे मैंने nuclear reactor के बारे में कोई अलग वीडियो नहीं बनाया है आप कहोगे तो मैं बना दूँगा लेकिन इसको थोड़ा सा और आसान समझने के लिए आप यह वाला वीडियो देख सकते हो इस nuclear bomb की process भी nuclear power plant जेसी ही है बस थोड़ा सा जो फरक है वो मैंने वीडियो में बात की है तो nuclear fusion की process जब सुरू होती है तो वहाँ पर chain reaction होता है इस reactor के अंदर और इस chain reaction को control करने के लिए graphite की road को काम में लिया जाता है जो की एक moderator है और यह जो graphite के blocks होते हैं इसको control करने के लिए यह बहुत बड़े-बड़े होते हैं अब जो uranium है वह एक radioactive element है जिसकी energy बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है तो यह graphite इस uranium के contact में आने से यह भी radioactive बन जाता है अब जब इस graphite को waste material के तोर पर बाहर निकाला जाता है तो इसको हम खुला नहीं छोड़ सकते क्योंकि यह कई हजार सालों तक अपनी radio activity environment में फैलाता रहेगा जिसका side effect भी बहुत है तो इसको एक carbon की core के अंदर पेक किया जाता है और फिर एक safe जगह पर रख दिया जाता है तो यह जो waste है यह बहुत बड़ी problem बनता जा रहा है nuclear power plant में क्योंकि इसका करे क्या यह सबसे बड़ी समस्या है तो scientist ने यहाँ पर बहुत ही जवर्दस दिमाग लगाया और सोचा कि यह जो graphite है इसके पास में radioactive rays है इसका मतलब इसके पास में energy तो है तो क्यों ना हम इस radioactive rays को ही direct electricity में बदल दे तो हमें कोई nuclear reactor की भी जरूरत नहीं पड़ेगी अब scientist ने इस graphite को सही से देखा तो इसमें हमें देखा carbon 14 और इस carbon 14 को इस waste से बाहर निकाला और low pressure और high temperature पर जब यह अपनी gas foam में होता है तो इस carbon 14 को बदल दिया गया diamond के अंदर अब यह जो diamond है यह हमारे normal diamond जैसा नहीं है यह radioactive diamond है तो यह जो carbon 14 है ना इसके पास में एक beta decaying electron है इसका मतलब इस diamond के अंदर यह carbon 14 ही है जो energy supply करेगा और यह जो carbon 14 है ना इसकी half life 5700 years तक की है तो यह इतने साल के बाद में तो अपनी half energy ही release कर फाएगा साइध यह आपके लिए थोड़ा complicated हो गया होगा लेकिन don't worry हमें battery बनानी नहीं है बस हमें देखना है कि यह काम कैसे करती है अब यह diamond तो radioactive element है तो इसके बाहर की तरफ छोटे छोटे नेनो डाइमंड से non radioactive element से cover कर दिया जाता है इसलिए इस बेटरी का नाम है नेनो डाइमंड बेटरी अब यह जो बाहर की तरफ जो नेनो डाइमंड है यह जो अंदर radioactive element carbon 14 की radioactive rays की जो energy है उसको बहुत अच्छे से absorb कर लेते हैं और इसको electric energy में convert कर देते हैं और इसके बाद में इस बेटरी को hardest non radioactive element से pack कर दिया जाता है ताकि कोई भी radiation बाहर की तरफ ना आये जिससे हमें कोई नुकसान नहीं होगा तो हम कह सकते हैं कि यह बेटरी